नमस्कार दोस्तों, तो स्वागत है आपका फिर से मेरे इस YouTube channel Anil computer Wala में। दोस्तों आज के वीडियो में हम थोड़ा यूनिक कुछ चीज़ देखने वाले हैं और डीसीए डीसीए का सिलेबस तो चलता ही रहेगा, बट आज हम थोड़ा देखने वाले हैं दोस्तों internet speed के बारे में। जो हम लोग internet चलाते हैं, यूज करते हैं, अपने फ़ोन में हो, लैपटॉप में हो, डेस्कटॉप में हो, पीसी में हो, किसी भी डिवाइस में जब हम internet का एक्सेसिंग करते हैं दोस्तों, तो आखिरकार बहुत सारे फ़ोन में ऊपर देखिएगा कि उसमें स्पीड दिखाता है, नोटिफाई करता है कि हाँ आपका जो internet है कितना स्पीड दे रहा है, जो कि आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा। मैंने एक पिक्चर के थ्रू आपको समझाने की कोशिश की है। उसी तरह दोस्तों हम सिस्टम में जब चाहें उसके स्पीड को चेक कर सकते हैं। फोन में तो आपके ऊपर में ऑप्शन दिखाता है internet speed का, जिससे आप देख सकते हैं कि मेरा कितना केबी या कितना एमबीपीएस में दे रहा है स्पीड। बस सिस्टम में कैसे चेक करेंगे दोस्तों, तो उसके लिए आज का ये वीडियो है। तो चलिए आपका ज़्यादा समय न लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और चलते हैं आखिरकार कैसे हम सिस्टम की स्पीड को चेक करते हैं internet कनेक्टिविटी के अनुसार। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम गूगल पे आ जाते हैं। गूगल पे आने के बाद दोस्तों हम सर्च करेंगे internet speed. ऊपर में सर्च करेंगे दोस्तों, देखिए जैसे ही मैंने लिखा internet speed, already search list में मेरा internet speed है दोस्तों। तो हम क्या करेंगे, नॉर्मली सबसे ऊपर वाला जो लिंक दिख रहा है internet speed test पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे सबसे ऊपर जो दिख रहा है internet speed test पे हम लोग नॉर्मली क्लिक करेंगे दोस्तों। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं आपके सामने इंटरफेस आ चुका है। अब इसमें दोस्तों देख सकते हैं सबसे पहला ऑप्शन में दिखा रहा है internet speed test. ओके, यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए हैं दोस्तों, और नीचे राइट साइड में नीचे देखिएगा तो यहाँ पे दोस्तों लिखा हुआ ये देखिए रन स्पीड टेस्ट, देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है रन स्पीड टेस्ट। मतलब ये कि दोस्तों अगर आपको internet कनेक्टिविटी का स्पीड चेक करना है कि कितना एमबीपीएस या केबीपीएस में आपके सिस्टम में नेट आ रहा है, या वो ब्रॉडबैंड के थ्रू आ रहा है, या वो मोबाइल के थ्रू आ रहा है, किसी भी अन्य internet कनेक्टिविटी डिवाइस के थ्रू आ रहा है दोस्तों, तो उसको चेक करने के लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, रन स्पीड टेस्ट पे नॉर्मली क्लिक करते हैं। ये देखिए दोस्तों, जैसे ही मैंने रन स्पीड टेस्ट पे क्लिक किया, ये देखिए ये मैं फिलहाल अपने फोन से कनेक्ट करके पीसी को चला रहा हूं। इसमें दोस्तों दे रहा है, देखिए अभी पूरा काउंटिंग नहीं हुआ है, एक्यूरेट काउंटिंग जब हो जाएगा तो नीचे में यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है एमबीपीएस डाउनलोड। ये देखिए आपको फाइनली बता दिया गया दोस्तों कि 17.8 मतलब 17.8 एमबीपीएस डाउनलोड का स्पीड दे रहा है। अब ये डाउनलोडिंग क्या होता है दोस्तों, अगर हम किसी चीज को internet से अपने सिस्टम में डाउनलोड करते हैं तो उसको डाउनलोडिंग स्पीड बोला जाता है। और यहाँ देखिए दोस्तों एमबीपीएस अपलोडेड 6.19, मतलब क्या दोस्तों कि ये अपलोडिंग दे रहा है। अब थोड़ा यहाँ पे मैं एक छोटा सा टॉपिक क्लियर करना चाहूंगा कि डाउनलोडिंग और अपलोडिंग क्या होता है। डाउनलोडिंग उसे कहते हैं जब हम internet से, ओके, internet कनेक्टिविटी के माध्यम से दोस्तों जब हम internet से किसी भी चीज को डाउनलोड, मतलब internet से हम अपने डिवाइस में लेते हैं उसको डाउनलोडिंग कहते हैं। और अपलोडिंग का मतलब दोस्तों ये होता है, यहाँ पे देख सकते हैं अपलोडिंग का मतलब क्या होता है कि हम अपने डिवाइस से किसी अदर internet पे क्या करेंगे, किसी भी गेटवे पे उसके हम क्या करते हैं, अपने चीजों को डालते हैं। जैसे सपोज दैट दोस्तों अभी मैं यूट्यूब पे वीडियो डाल, बना रहा हूँ, जैसे सपोज दैट दोस्तों अभी मैं यूट्यूब पे वीडियो बना रहा हूं और इसको कुछ समय बाद मैं आपके यूट्यूब पे पब्लिश करने वाला हूं, तो मैं उस प्रोसेस को क्या बोलूंगा, अपलोड करूंगा। बट अगर हम वही चीज मेरा वीडियो कोई डाउनलोड करेगा तो वो डाउनलोड प्रोसेस में आता है दोस्तों। ओके, तो ये था internet speed चेक करने का एक एकदम सरल सा तरीका। आशा करता हूं कि आपको समझ में आया होगा। अगर नहीं समझ में आया हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, आपको फिर से इस वीडियो को बताया और समझाया जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, थैंक यू.